क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है दोस्तों कि सेशन प्लान करने के बाद रिकॉर्डिंग के वक्त कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप भूल गए या आपने वो उनके ऊपर एम्फेसिस नहीं किया या एक आधा पॉइंट रह गया हो? हाँ जी दोस्तों, ये सिर्फ आपके साथ नहीं हुआ है, सभी के साथ होता है। और अगर आप नए यूट्यूबर हो या आप ये वीडियोस बनाने के लिए या फिर लाइव स्ट्रीमिंग करने के लिए यूज टू नहीं हो तो ये अक्सर हमारे साथ होता है। इनिशियल डेज में मेरे साथ भी ये बहुत ज़्यादा होता था। हेलो दोस्तों, मेरा नाम श्रेयांश बाठिया है और आज हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से ये प्रॉब्लम हम टेलीप्रॉम्प्टर्स को, teleprompter के फ्री ऑनलाइन सॉफ्टवेयर्स को यूज करते हुए बड़े ही आराम से सॉल्व कर सकते हैं और teleprompter को किस तरीके से हमने यूज करना चाहिए ये भी मैं बताऊंगा। तो चलिए फिर बिना कोई समय गवाए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, ये वेबसाइट है, यहाँ से आप वो teleprompter Download भी कर सकते हो या फिर आप इसको ब्राउजर से भी यूज कर सकते हो और ये एकदम फ्री रहेगा दोस्तों। और ऐसे कई सारे ऐप्स हैं। आज हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से सिर्फ teleprompter हम यूज कर सकते हैं और करना चाहिए। आप मोबाइल पर भी यूज कर सकते हो teleprompter, तो उसके बारे में भी अगर आप चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा, तो मैं उसके ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बना दूंगा। और ये वेबसाइट की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। तो चलिए दोस्तों, फिर यहाँ पर देखिए आपको अलग-अलग ऑपरेटिंग सिस्टम, मान लीजिए आपका मैकबुक है या फिर विंडोज़ का है या फिर लिनक्स है, तो आप कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करते हुए ये teleprompter यूज़ कर सकते हो। अब चलिए, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। अब इसका इंटरफेस हम समझ लेते हैं किस तरीके से ये इंटरफेस चलता है। मैं कर देता हूँ इसको क्लोज। देखिए दोस्तों, ये इस teleprompter का ओरिजिनल इंटरफेस है। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि क्या-क्या ऑप्शंस हमें अवेलेबल हो जाते हैं। अब यहाँ पर देखिए, ऊपर सबसे पहले ये जो दिया है ये न्यू पेज है, मतलब ये अगर आपको एक नया पेज ऐड करना है या नया प्रोजेक्ट ऐड करना है तो अगर आप एच टी एम एल से एडिट करना चाहते हो तो यहाँ पर क्लिक कर सकते हो। अगर आपको कॉपी पेस्ट करना है या वर्ड से टेक्स्ट कॉपी कर लेना है या पेस्ट टू वर्ड करना है तो ये सब कर सकते हो। यहाँ पर आप अंडू कर सकते हो, रिडू कर सकते हो। आप कोई वर्ड अगर आपको आपके स्क्रिप्ट में ढूंढना है तो आप वो कर सकते हो, या फिर कोई वर्ड को रिप्लेस करना है। बहुत से टाइम क्या होता है कि हम स्क्रिप्ट लिख तो देते हैं, उसके बाद हमें समझ में आता है कि यार ये वर्ड ज़्यादा मज़ा नहीं आ रहा है। और हमेशा एक चीज़ ध्यान में रखना है दोस्तों, सबसे पहली टिप मेरी ये रहेगी कि कोई भी स्क्रिप्ट जब आप लिखते हो तब वो स्क्रिप्ट आपकी खुद के लैंग्वेज में होनी चाहिए। किसी और से अगर आप वो स्क्रिप्ट लिखाते हो तो हो सकता है कि आप वो स्क्रिप्ट पढ़ते हुए थोड़ा फंबल करो। तो एक पहली टिप ये रहेगी कि स्क्रिप्ट आपकी आपके लैंग्वेज में ही आपने लिखनी चाहिए। दूसरी चीज, रिकॉर्डिंग करने के पहले आपकी स्क्रिप्ट आपने एक दो बार पढ़ लेनी चाहिए, सो that आपको पता होना चाहिए कि अगला पॉइंट कौन सा आ रहा है, तो वो कंफर्ट आ जाता है। उसके बाद आप इस तरीके से सेलेक्ट ऑल भी कर सकते हो, या फिर यहाँ पर अगर आपको एक इमेज ऐड करनी है या फिर आपको कोई एक मीडिया फाइल ऐड करनी है, टेबल ऐड करना है, या फिर इंसर्ट करनी है कोई लाइन, या आपको एक कोई वेब, वेब पेज के फ्रेम ऐड करनी है, सिंबल्स ऐड करना है या फंक्शंस ऐड करने हैं, इक्वेशंस, तो ये सब आप कर सकते हो।
यहाँ पर आप टेक्स्ट को स्विच कर सकते हो, मतलब ही ट्रांसफॉर्म कर सकते हो, मतलब ही सारे के सारे लोअर केस कर सकते हो, अपर केस कर सकते हो या फर्स्ट लेटर कैपिटल बना सकते हो। अब ये कॉमन पूरे के पूरे आपके फंक्शंस है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट फंक्शन देखिए, यहाँ पर टेक्स्ट का कलर आप यहाँ पर चेंज कर सकते हो। टेक्स्ट का कलर चेंज करने का फायदा ये हो जाता है दोस्तों कि बहुत से टाइम क्या होता है, हम वर्ड टू वर्ड पढ़ते नहीं हैं, हम सिर्फ की पॉइंट्स को नजर देना चाहते हैं या ध्यान में रखना चाहते हैं। तो अगर आप सिर्फ की पॉइंट फोकस करते हो, जिस तरीके से मैं करता हूं, मैं पूरी स्क्रिप्ट नहीं लिखता कभी भी, मगर मैं एक पूरी आउटलाइन क्रिएट कर लेता हूं मेरे पूरे वीडियो सेशन के ट्यूटोरियल की। तो वो उस तरीके से अगर आपको करना है तो आप वो कर सकते हो और यहाँ पर कीवर्ड्स को आप हाईलाइट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आप उस टेक्स्ट का बैकग्राउंड हाईलाइट कर सकते हो, टेक्स्ट का कलर चेंज नहीं करते हुए या चेंज भी करते हुए। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे देख सकते हो बोल्ड, इटलिक, अंडरलाइन, या फिर उसको आप स्ट्राइक आउट, स्ट्राइक थ्रू कर सकते हो, सबस्क्रिप्ट कर सकते हो, सुपरस्क्रिप्ट कर सकते हो, या इस तरीके के फंक्शंस आपको जो वर्ड में मिल जाते हैं बेसिक में, वो सारे के सारे फंक्शंस आपको यहाँ पर अवेलेबल हो जा रहे हैं दोस्तों। तो ये इस तरीके से आप यहाँ पर टेक्स्ट ऐड कर सकते हो और यहाँ पर कोई भी लैंग्वेज आप कर सकते हो, जैसा कि ये इंग्लिश में लिखा हुआ है तो आप इंग्लिश में रखना चाहते हो तो इंग्लिश में भी कर सकते हो, या फिर मान लीजिए आपने आपकी पूरी स्क्रिप्ट Hindi में बना रखी है और आपको ये Hindi में इनपुट करनी है, तो आपने इमीडिएटली क्या करना है, वर्ड से कॉपी कर लेना है या जो भी आपका सोर्स फाइल है वहां से कॉपी करना है और यहाँ पर आकर के पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पर देखिए सेव पे क्लिक करके आप अलग अलग प्रोजेक्ट सेव कर सकते हो। अब भी हम राइट now instruction वाले पेज पर है। उसके बाद आप फाइल्स इंपोर्ट कर सकते हो या नई फाइल भी ऐड कर सकते हो। मान लीजिए अब मुझे एक नई फाइल ऐड करनी है, मैं ऐड करता हूँ, यहाँ पे देता हूँ, ठीक है, और मैं इसको कर देता हूँ ऐड। अब देखिए पूरी की पूरी एक नई फाइल ओपन हो गई है। अब यहाँ पर देखिए मैंने Hindi में कुछ टाइप ऑलरेडी कर रखा है, इसको सेव पेस्ट करता हूँ मैं और इसको मैं एडिट कर लेता हूँ। हेलो दोस्तों, देखिए दोस्तों मैंने ये एडिट कर रखा है। चलिए ये स्पेस भी मैं हटा देता हूँ। अब देखिए मैंने ये अलग-अलग लाइंस पे इसलिए इसको डाल रखा है क्योंकि मुझे एक बार में मैं जनरली चार पांच वर्ड्स के ऊपर बात नहीं करता, तो मुझे पढ़ने में आसानी हो जाती है, ठीक है। तो अब ये एक पूरी चीज़ हो गई है, ये Hindi का टेक्स्ट मेरा बन गया है। अब आपको अगर यहाँ पर सेटिंग्स करनी है तो सेटिंग्स में चलता है। यहाँ पर देखिए ये गियर वाला सिंबल है, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो पूरी सेटिंग्स आपको आ गई है। तो अब देखिए इन फ्रेम प्रमोटर, तो इन फ्रेम प्रमोटर का आपको यहाँ पर देखिए अगर मिरर करना है, मान लीजिए अगर आप ओरिजिनल teleprompter डिवाइस यूज कर रहे हो तो ये आपको फंक्शन सारे यूज करने पड़ेंगे और ये लगेंगे, बट अभी के लिए मुझे नॉर्मल स्क्रीन ही चाहिए। उसके बाद एक्सटर्नल सोर्स मेरे पास कोई है ही नहीं, तो इसलिए मैं अभी कुछ नहीं कर रहा। उसके बाद यहाँ पर देखिए अलग-अलग बोर्ड्स मैं यूज कर सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल देखिए यहाँ पर व्हाइट बोर्ड अगर मैं कर देता हूँ तो व्हाइट पे ब्लैक आ जा रहा है, या फिर अगर मुझे चाहिए क्लासिक येलो तो देखिए ब्लैक पे येलो आ जा रहा है।
अज्योर कलर आ जा रहा है। तो इस तरीके से मुझे ब्लैक बोर्ड ही चाहिए। अब मैं ब्लैक बोर्ड जनरली सजेस्ट क्यों करूंगा आपको यूज़ करने के लिए, क्योंकि क्या होता है कि ब्लैक का रिफ्लेक्शन ज़्यादा आपके स्क्रीन पे नहीं आता, मतलब ये आप, आपके आंखों में नहीं आता। अगर आप व्हाइट यूज़ कर रहे हो तो हो सकता है कि सामने कुछ आप व्हाइट पढ़ रहे हो ये नज़र आ जाए, तो इसलिए ब्लैक पे जनरली लोग यूज़ करते हैं। तो वो आपके कन्वीनियंस के हिसाब से आप यूज़ कर सकते हो। और टॉप फोकस तो फॉर वेबकैम आप कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए बीच में स्क्रिप्ट चाहिए या ऊपर चाहिए या नीचे चाहिए, मतलब हाईलाइट किस तरीके से होना है ये भी आप यहाँ पर डिसाइड कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं टॉप फोकस करूँगा, मतलब ही एकदम ऊपर मुझे नज़र आना चाहिए। ऊपर नज़र आने का कारण ये है दोस्तों, क्योंकि मेरा वेबकैम देखिए एकदम ऊपर है, मेरे लैपटॉप के ऊपर लगा हुआ है, तो इसलिए अगर ऊपर हाईलाइट रहेगा तो मुझे ज़्यादा फायदा होगा इस चीज़ का, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मैं स्पीड थोड़ी सी बढ़ा सकता हूँ, ठीक है। आपके स्पीड के हिसाब से आप स्पीड मैनेज कर सकते हो। यहाँ पे ट्रायल एंड एरर करना है। एक्सेलरेशन मुझे नहीं चाहिए ज़्यादा। एक्सेलरेशन मतलब ही क्या है कि जैसा एक बार स्टार्ट करने के बाद आपकी स्क्रिप्ट आगे की फास्ट होते जाएगी और भी। फॉन्ट साइज भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हो, बढ़ा सकते हो या कम कर सकते हो। तो मेरे लिए अभी ये इतनी साइज काफ़ी कंफर्टेबल है, 120। इसकी विड्थ आपको कितनी चाहिए ये भी कर सकते हो। और आप टाइमर भी लगा सकते हो कि आपका सेशन कितना टाइम चल रहा है, सो that आप उसका टाइमर से कंट्रोल कर सकते हो आपके सेशन को, आपकी डिलीवरी को। तो आप आपके टाइमर से टाइम भी कर सकते हो जब प्रैक्टिस करते हो तब। तो मैं जनरली इसको ऑफ ही रखता हूँ क्योंकि अपने सब सेशंस जो होते हैं ये इम्प्रॉम्प्टू होते हैं। अब मैं इसको बंद कर देता हूँ और यहाँ पर जैसा ही मैं प्रॉम्प्टेड पे शुरू कर क्लिक करता हूँ वैसा ही देखिए आप अभी इसका इफेक्ट देख सकते हो। देखिए इस तरीके से पूरा एक विंडो ओपन हो गया है अलग से। और देखिए अब मेरा टेक्स्ट नीचे से ऊपर आना स्टार्ट हो गया है। अब स्टार्ट में अगर मैं कुछ बोलता नहीं, बोलना नहीं भी चाहता हूँ तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर अगर मुझे ऊपर ही हाईलाइट होना है तो देखिए इस तरीके से ये ऊपर आता जाएगा और मैं जैसा ही वो ऊपर हाईलाइट्स के सेक्शन में आता है, हाईलाइट के जोन में आता है, देखिए अब यहाँ पर देखिए ये हाईलाइट हो रहा है ऊपर की लाइन। तो अब यहाँ पर मैं पढ़ सकता हूँ। हेलो दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं कि किस तरह से आप teleprompter यूज करते हुए अपने सेशंस को और भी बेहतर कर सकते हो। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर मेरा स्पीड थोड़ा ज़्यादा है और यहाँ पर ये टेक्स्ट स्लो चल रहा है, तो ये एडजस्टमेंट आप कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर क्लोज कर देता हूँ अभी ये। अब जनरली बहुत से लोग इस तरीके से यूज़ करते हैं और बहुत बड़े-बड़े यूट्यूबर्स भी टेलीप्रॉम्प्टर्स यूज़ करते हैं, क्योंकि दोस्तों हर स्क्रिप्ट टेक्निकली याद रखना बहुत डिफिकल्ट होता है। हर यूट्यूबर अपनी एक आउटलाइन बनाता है और बहुत से टाइम ऐसा होता है कि यार यार दोस्तों यार मैंने ये, ये पॉइंट मैं बोलना भूल गया और अब पूरा वीडियो, पूरा 15-20 मिनट का वीडियो या फिर 5 मिनट का भी अगर आपका वीडियो है तो वो आपको रीशूट करना पड़ता है। तो वो रीशूट करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत हो जाती है दोस्तों, दिक्कत होती है। तो इससे बेटर हम क्या करेंगे कि हम लोग सिर्फ पॉइंट्स लिख लेंगे। अब मैंने वापस एक न्यू पेज ऐड कर लिया है। अब न्यू पेज ऐड करके मैं सिर्फ यहाँ पर दे देता हूँ।
सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर, ये मुझे हाईलाइट करना है, बराबर है। अब इस तरीके से मेरे सारे के सारे बुलेट पॉइंट्स यहाँ पर आ गए हैं। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से ये भी आना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर आराम से कर सकते हो teleprompter यूज़ करते हुए। अब चलिए मैं आपको Hindi वाला एक OBS में किस तरीके से मैं सेटअप करता हूँ ये बताते हुए आपको सारा एक्सप्लेन करता हूँ। तो मैं क्लोज करता हूँ इसको और हम चलते हैं अभी प्रीवियस पेज पे। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा आ गया है यहाँ पर। अब मुझे इसकी स्पीड थोड़ी सी बढ़ानी थी, जैसा कि अपना पहले भी डिस्कशन हुआ है, ठीक है। ज़्यादा स्पीड हो गई है इसकी अब, ठीक है। ये मुझे सही लग रही है ये स्पीड पढ़ने के हिसाब से। अब मैं इसको कर देता हूँ अभी के लिए मिनिमाइज, और यहाँ पर अभी मैं एक नया OBS ओपन कर लेता हूँ। कैप्चर डिवाइस ऐड करना है, ओके, और इसको मैं कर देता हूँ ओके, तो प्रीव्यू। अब देखिए दोस्तों, मैंने पूरा सेटअप कंप्लीट नहीं किया हुआ है मेरा बैकग्राउंड का, तो उसको प्लीज़ एडजस्ट कर लीजिएगा। और दूसरा, मेरा वेबकैम हैंग होता है जैसा कि आपको ऑलरेडी पता है, तो उसको भी एडजस्ट कर लीजिएगा, ठीक है। ट्रांसफॉर्म करते हुए मैं इसको फिट टू स्क्रीन करता हूँ। अब ये हो गया फिट टू स्क्रीन। अब यहाँ पर मैं इसको ऑन करता हूँ, ठीक है, स्टार्ट रिकॉर्डिंग करता हूँ इसकी, और मैं अपने teleprompter में जाकर के teleprompter को प्रॉम्प्टेड करके पढ़ता हूँ एक एक चीज। तो वो देखते हैं हम लोग कि किस तरीके से वो हो रहा है। तो स्टार्ट रिकॉर्डिंग, प्रॉम्प्टर में चलेंगे हम। प्रॉम्प्टर में चलने के बाद यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ प्रॉम्प्टेड। अब इसको ऊपर आने तक मैं थोड़ा सा इंतजार करता हूँ, सो that क्या होगा कि मैं कैमरे में देख के बात कर रहा हूँ, ये फील आना चाहिए, ठीक है। हेलो दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं कि किस तरह से आप teleprompter यूज करते हुए अपने सेशंस को और भी बेहतर कर सकते हो, ठीक है। इसको मैं क्लोज कर देता हूं और अब चलते हैं वापस से OBS में, जहां पर मैंने मेरा वेबकैम ऑन, ऑन किया था। अब मैं इसको करता हूं क्लोज। अब स्टॉप रिकॉर्डिंग होने के बाद अब यहाँ पर एक फाइल सेव हो गई होगी। मैं ये OBS क्लोज कर देता हूँ और अब चलते हैं वो फाइल में कि उसमें किस तरीके से फील आ रहा है।
हेलो दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं कि किस तरह से आप teleprompter यूज करते हुए अपने सेशंस को और।
देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं जब बात कर रहा हूँ तब ऐसा लग नहीं रहा है कि मैं पढ़ के बोल रहा हूँ, बल्कि मैं यहाँ पर देखिए पढ़ के बोल रहा हूँ, बट ऐसा लग रहा है कि मैं कैमरे में देख करके बात कर रहा हूँ। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, और यही काम करता है आपका teleprompter. आपको स्क्रिप्ट बिना याद किए आप इस तरीके के वीडियोस, बेहतरीन वीडियोस बना सकते हो। तो आशा करता हूँ दोस्तों कि आपको आज का सेशन बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा, और अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछिएगा ज़रूर। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिएगा, सो that इस तरीके की इंटरेस्टिंग वीडियोस आप तक हमेशा पहुंच जाया करेगी। Thank you.